Hello friends, competition community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं environment science and technology based हमारे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन को, जिसमें कि हम पिछले वीक में 20 जून तक की current affairs को कवर कर चुके थे। इसके आगे हम 21 से 30 जून तक की current affairs को कवर करेंगे। और हमेशा की तरह हमारा एरिया ऑफ टारगेट होता है तीन महत्वपूर्ण एरिया, एनवायरमेंट, साइंस और टेक्नोलॉजी। इन तीनों महत्वपूर्ण क्षेत्रों से हम exam specific important current affairs को कवर करते हैं और साथ-साथ है ना उसके स्टैटिक नेचर को भी हम कवर करते हैं, यानी डायनेमिक प्लस स्टैटिक दोनों पार्ट को हम कवर करते हैं ताकि आपको आपका कंसेप्ट ज़्यादा बेहतर से क्लियर हो सके और आप एग्जाम में ज़्यादा अच्छा स्कोर कर सके। Now onwards इस सेशन के बाद से हमने इसमें थोड़ा सा बदलाव और किया है। पहले हम एक मंथ में चार current affairs सेशन लेकर आते थे, अब हम उसे तीन भागों में तोड़ रहे हैं। यानी एवरी मंथ में क्या होते हैं, इन जनरली अगर एवरेज लिया जाए तो तीस दिन होते हैं, तो तीस को तीन भागों में वन से लेके टेन, इलेवन से लेके ट्वेंटी और फिर ट्वेंटी वन से लेके थर्टी या थर्टी वन का जो भी मंथ होगा, ये तीन भागों में हम अब current affairs को सेशन को आपके लिए लेकर आएंगे। गुणवत्ता और बेहतर से बेहतर बनाने का निरंतर प्रयास जारी रहेगा ताकि आपको एग्जाम में और ज़्यादा बेहतर हेल्प मिल सके। ठीक है, तो इसे याद करना और इसे रिवाइज करना भी आसान होगा कि किसी मंथ में किस कोई भी मंथ उठा के देखिए, एनवायरनमेंट साइंस टेक्नोलॉजी का current affairs का रिवीजन करना है तो एक से दस, ग्यारह से इक्कीस, ग्यारह से बीस और इक्कीस से तीस या इकतीस का तीन सेशन आप कवर कर लीजिए। उस मंथ के सभी इंपॉर्टेंट current affairs जो एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है आसानी से कवर होगा और विथ डायनेमिक प्लस स्टैटिक। ठीक है, तो आइए हम आज के सेशन को स्टार्ट करें। एक ओवरव्यू देख लेते हैं आज के में क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो आज के सेशन में जो कवर करने वाले हैं that is, पहला है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे, ठीक है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। दूसरा है कोरल रीफ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, ये याद रखना है। एक ऐसा राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क जो बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हो सकता है क्योंकि ये न्यूज़ पे है। और bird village, India first, first bird village है ना, भारत का पहला पक्षी गांव, ये कौन सा है, क्यों न्यूज़ में इसे देखेंगे। और green hydrogen and green ammonia, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। And very very important that is a purple revolution, बैंगनी क्रांति। जो आज के सेशन में जितनी सारी चीजें कंटेंट हम कवर करने वाले हैं, ट्रस्ट मी ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, डायनेमिक भी स्टैटिक भी। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के पहले इंपॉर्टेंट current affairs कंटेंट को, जिसमें कि देख रहे हैं कि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, national statistic day, every year हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को सेलिब्रेट करते हैं। यहां पे इमेज देख रहे हैं the world famous, famous statistician of India, Bharat के एक महान सांख्यिकीविद, उनका नाम है प्रशांत चंद्र महालनोबिस।
इनकी योगदान को याद करने के लिए, इनकी कंट्रीब्यूशन को याद करने के लिए भारत में every year national statistics day मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? नाइनटीन, ये मनाया जाता है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को, ठीक है। यहाँ पे इनका, इसका उद्देश्य क्या है कि हम स्टैटिस्टिक्स को ज़्यादा पॉपुलर बनाएं, ज़्यादा लोकप्रिय बनाएं। जैसे कि जो भी सामाजिक आर्थिक समस्याएं होती हैं उनको सॉल्व करने के लिए जितनी भी पॉलिसीज बनती हैं, नीतियां बनती हैं, उन नीतियों को बनाने में, उसे इम्प्लीमेंटेशन करने में यहाँ पे स्टैटिस्टिक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है उसका, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी मदद से हम ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं, क्रियान्वित कर सकते हैं, ठीक है। तो इस बात को याद रखना, इनके कंट्रीब्यूशन को याद करने के लिए नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाया जाता है। पीसी महालनोबिस साहब को कहा जाता है father of modern statistics in India, Bharat में आधुनिक सांख्यिकी के पिता, ठीक है। और इनका योगदान है भारतीय सांख्यिकी संस्थान, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट, जो बेसिकली कहाँ पे है? कोलकाता में स्थित है। सबसे पहले कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में 1931 में ये इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट जो है इसकी स्थापना की गई थी। एग्जाम में पूछा जा चुका है, अगर आप प्रीवियस इसके पेपर सॉल्व करेंगे तो ये दिखा, दिख जाएगा आपको। और ये अपने आप में बहुत फेमस इंस्टीट्यूट है, याद रखिएगा कि इसलिए भारत को जब आज़ादी मिली उसके बाद 1959 में इसे एक राष्ट्रीय महत्व का संस्थान का दर्जा दिया गया था। वो 1959 है और लेकिन स्थापना है 1931 में इसकी स्थापना हुई थी कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा महालनोबिस साहब का सबसे बड़ा योगदान माना जाता है कि भारत में जब पंचवर्षीय योजनाएं बनी, पंचवर्षीय योजना यानी फाइव ईयर प्लान्स, तो फाइव ईयर प्लान्स कौन बनाता था? प्लानिंग कमीशन। तो प्लानिंग कमीशन बनाने में भी इनका बड़ा योगदान था। प्लानिंग कमीशन को जो है 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, आपको याद होगा, ये भी एग्जाम में आपके आ चुका है। बेसिकली ये पॉलिटी का पार्ट है। और उसके बाद जो है आप देखते हैं 1 जनवरी 2015 को इसे हम नीति आयोग बना चुके हैं, ठीक है। उसको रीनेम कर दिया गया और कुछ ढांचागत बदलाव भी किया गया। NITI Aayog NITI, national institution for transforming India, ठीक है। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण योगदान था महालनोबिस साहब का। तो जो फाइव ईयर प्लान्स बनते थे तो उसमें जो सेकंड फाइव ईयर प्लान है, सेकंड फाइव ईयर प्लान कब से कब बना था? वो है 1956 से लेकर 1961 तक, 5 सालों के लिए बना था। तो ये जो मॉडल था, ये पंचवर्षीय योजना जिस मॉडल पर बेस्ड थी उसे हम कहते हैं फेल्डमैन महालनोबिस मॉडल, या कई बार किताबों में डायरेक्ट महालनोबिस मॉडल भी लिखा जाता है, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो महालनोबिस मॉडल पर बेस्ड यह सेकंड फाइव ईयर प्लान था, जिसमें फोकस था पब्लिक सेक्टर पर और इंडस्ट्रियलाइजेशन पर, औद्योगिकीकरण एवं पब्लिक क्षेत्र की जो पीएसयूज वगैरह बनना था उस पर ज़्यादा फोकस किया गया और इसमें हम काफ़ी सफल भी हुए। जैसे आप जानते होंगे SAIL, steel authority of India limited, SAIL, तो सेल का जो है steel authority of India limited, इसमें अगर आप देखते हैं चार बड़ी बड़ी जो है पीएसयू है, बीबीआरडी इसे हम कहते हैं, भिलाई, बोकारो, राउरकेला और दुर्गापुर। तो बोकारो को छोड़ दें तो स्टार्टिंग में जो भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर वगैरह है वो इसी दौरान जो है बनाए गए थे। जैसे कि हम भिलाई स्टील प्लांट का स्थापना बस 1955 जरूर देखते हैं, लेकिन उसको एग्जीक्यूट वो जब से फंक्शनल हुआ 1956 से हुआ है, वो आप चेक कर सकते हैं। तो वैसे कि राउरकेला, दुर्गापुर वगैरह भी बना, बाद में बोकारो भी बना था, ठीक है। तो फिलहाल हमको ये समझना है कि पीएसयूज बनने का जो, जो विजन था, जो आगे जो है सोच थी कि हम जो है 5 ईयर प्लान्स को क्या बनाएंगे, हम फोकस करेंगे इंडस्ट्री डेवलप करने में। और इंडस्ट्री जो है आपके, आ, आपको पता होगा कि वो सेकेंडरी सेक्टर, द्वितीयक सेक्टर का है, तो सेकेंडरी सेक्टर के होने के कारण वो जो है एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने की क्षमता होती है। तो इन सभी उद्देश्यों को लेकर ये सेकेंड 5 ईयर प्लान जो है महालनोबिस मॉडल के आधार पर वो उसे एग्जीक्यूट किया गया था और काफ़ी हद तक हम सफल भी रहे थे, है ना, अच्छा रिजल्ट मिला था, ठीक है। जैसे फर्स्ट 5 ईयर प्लान में हम कृषि पर निर्भर थे, कृषि के लक्ष्य को मिला, लेकिन हमको एज सच बहुत बड़ा एक ड्रेस्टिकली चेंजेस नहीं हो पाया, ठीक है। नाउ चलते हैं हम नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंटेंट की ओर, जिसमें कि हम पढ़ने वाले हैं भारत में कोरल की 4 नई प्रजातियां इंट्रोड्यूस हुई हैं। तो ये कोरल क्या है, तो कोरल और कोरल के बाद एक और एल्गी होता है जिसका नाम है जूज़ैंथिली, दोनों मिलके कोरल रीफ बनाते हैं, प्रवाल भित्ति बनाते हैं, मूंगे की चट्टान भी कह देते हैं, वो बनाते हैं। और इस प्रकार के पे बहुत ब्यूटीफुल कलरफुल ये दिखते हैं। तो इसके इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट हम समझेंगे। इसका स्टैटिक पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस याद रखना कि 4 नई प्रजातियां इंट्रोड्यूस हुई हैं भारत में। इन जनरली बहुत सारे कोरल की प्रजातियां मिलती हैं, अराउंड 570 टाइप के यहाँ पे कोरल्स मिलते हैं। तो 4 नया इंट्रोड्यूस हुआ, ये नाम आपको लर्न करने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिलहाल ये समझना है कि कोरल जो होते हैं, कोरल की बहुत सारी प्रजातियां मिलती हैं और यही कारण है कि हम देखते हैं भारत के जो तटीय क्षेत्र हैं, खासकर अंडमान निकोबार क्षेत्र में कोरल रीफ बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, 90% पाए जाते हैं। और क्या होता है इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट हम समझ लेते हैं, फिर उसके बाद लौट के आएंगे इस पॉइंट में। तो देखिए, अगर हम देखें भारत में, तो भारत में अगर हम कोरल रीफ, कोरल रीफ यानी प्रवाल भित्ति, तो प्रवाल भित्ति को देखते हैं तो सबसे पहले तो दिमाग में आप बैठाइए कि ये बायोडाइवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से दुनिया के सबसे घने क्षेत्रों में से एक होते हैं। इतना बायोडाइवर्सिटी डेंस होता है कि इसे हम समुद्री वर्षावन कहते हैं। क्या कहते हैं? समुद्री वर्षावन। जैसे कि हम देखते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, तो वहां पे सबसे ज्यादा क्या है आपका होता है बायोडाइवर्सिटी। तो वैसे ही इसमें देखते क्या है कि समुद्र में क्या है, इस प्रकार ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन उसे रेन फॉरेस्ट कह सकते हैं, यानी कि वहां पे बायोडाइवर्सिटी ज्यादा होती है, इस कारण ऐसा हम कह देते हैं, अदरवाइज इसका रेन से कोई संबंध है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो कोरल रीफ होते हैं वो दो चीजों से मिलके बना होता है, एक है जूज़ैंथिली जो एक शैवाल या एल्गी है, और दूसरा होता है that is coral जो एक एनिमल है। तो इसे हम समझ लेते हैं, दो चीजों से मिलके बना है। एक होता है कि हमने कहा जूज़ैंथिली, जूज़ैंथिली ये क्या है, एक शैवाल है, ठीक है, समझते चलिएगा, पांच फाइव इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूं। दूसरा, इसके बाद देखते हैं कोरल। तो कोरल क्या है, एक एनिमल है, एक क्या है, जीव है, तो मैं इसे कह दूंगा एनिमल। तो एनिमल होते हैं, इसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, और ये शैवाल है, ग्रीन है, तो इसको क्या चाहिए, इसको फोटोसिंथेसिस के लिए चाहिए सनलाइट, सूर्य प्रकाश। दूसरा चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड, और तीसरा पानी चाहिए, तो पानी में तो पहले से मौजूद है। तो सनलाइट समुद्र की कितने अंदर तक के पेनिट्रेट कर सकता है, कितने अंदर तक जा सकता है, उतने अंदर तक क्या है ये आपका जूज़ैंथिली मिलेगा, क्योंकि इसको फोटोसिंथेसिस करना है। अगर इसको फोटोसिंथेसिस करना है तो अगर हम यहाँ फोटोसिंथेसिस का जो रिजल्ट देखते हैं तो क्या मिलता है, फूड यानी कि ग्लूकोज यानी कि कार्बोहाइड्रेट, और क्या बनता है, ऑक्सीजन मिलता है। इसी दोनों को यूज कौन करता है, एनिमल करता है। तो ये कोरल किस पर डिपेंड हो गया, ये एल्गी पर डिपेंड हो गया। इस एल्गी पर निर्भरता हो गई किसकी, कोरल की। तो बदले में कोरल क्या कहता है जूज़ैंथिली को, क्योंकि ये क्या होता है, calcium carbonate C A C O three plus C O two का सेडिमेंटेशन होता है, निमग्न होता है। तो ये क्या होता है, कोरल एक हार्ड स्ट्रक्चर होती है, कठोर संरचना होती है, और इसकी डेथ होने पर ये बार बार है ना इसी प्रकार का एक डेड, एक जो है हार्ड स्ट्रक्चर अपने आप में, अपने आप में क्या करते रहता है, वो है बनाते चलता है, एक ढांचा बनाते चलता है, स्ट्रक्चर बनाते चलता है। तो एक हार्ड स्ट्रक्चर में क्या करता है, ये जूज़ैंथिली मौजूद होता है, उसको सुरक्षा मिल जाती है। तो इसने इसे फूड दिया, जूज़ैंथिली ने कोरल को फूड और ऑक्सीजन दिया, और कोरल ने इसको क्या दिया, सुरक्षा दिया या आवास दिया। और जो स्ट्रक्चर बना वहां पे हम देखते हैं एक ऐसा प्राकृतिक नेचुरल हैबिटाट बना जहां पे कई टाइप के फिश, छोटे-छोटे एनिमल्स आके अपना शेल्टर या आवास बनाते हैं। तो उनके लिए क्या है, नेचुरल हैबिटाट यानी प्राकृतिक आवास का निर्माण करते हैं। इसी कारण मैंने कहा कि प्रवाल भित्ति को यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी डेंस होती है, ज़्यादा इनमें सघनता होती है, घनत्व ज़्यादा होता है, क्योंकि उस प्राकृतिक आवास में बहुत सारे फिश या दूसरे टाइप के एनिमल आके रहने लगते हैं, उनको भी सुरक्षा मिल जाती है।
तो देखो एक कितना नेचर की ब्यूटी समझी है, ये इसको क्या कर रहा है, ये इसको दे रहा है सुरक्षा, ये इसको कर दे रहा है फूड, और इसे हम कहते हैं सिम्बायोटिक रिलेशन, या फिर हम कह सकते हैं सहोपकारिता का उदाहरण, उदाहरण है। ठीक है, सहोपकारिता का उदाहरण है। ये पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मुझे बताना था। जब दोनों आपस में बहुत अच्छी तरीके से इस प्रकार एक दूसरे की सर्विसेज को ले रहे होते हैं, यानी कि एक दूसरे पर निर्भर हो रहे होते हैं, तो इस टाइप का ब्यूटीफुल कलरफुल आपका स्ट्रक्चर दिखता है, जिसे हम कहते हैं कोरल रीफ कहते हैं। तो कोरल रीफ में हम देख रहे हैं नए टाइप के कोरल भारत में आए हैं, तो नए टाइप के वहाँ पे और अच्छे अच्छे प्रकार के यहाँ पे भी बायोडाइवर्सिटी और ज़्यादा बढ़ सकती है, इस बात को ध्यान रखना है। दूसरा, हम यहाँ पे समझते हैं कि बिना कोरल के जूजैंथिली का कोई अस्तित्व नहीं है, और अगर हम बिना जूजैंथिली के हम देखेंगे तो कोरल का भी कोई अस्तित्व नहीं है। तो five important facts about the coral reef यहाँ पे याद रखिएगा और इसे स्टार कर लीजिएगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वन टू थ्री फोर और फाइव। तो पांच इंपॉर्टेंट फैक्ट। सबसे पहले कोरल रीफ में हम देखते हैं कि किस किस से मिलके बना है, कोरल प्लस जूजैंथिली। ठीक है, पहला इनकी उपस्थिति कहाँ होगी, तीस अंश उत्तरी अक्षांश से लेके तीस अंश दक्षिणी अक्षांश तक। ठीक है, यहाँ पे कह सकते हैं कि जैसे पृथ्वी होती है, पृथ्वी के ठीक बीच में क्या होता है, विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा या इक्वेटर होता है। इसके तेईस डिग्री साढ़े तेईस हाफ में जाते हैं तो क्या मिलता है, कर्क रेखा मिलती है। उत्तरी और दक्षिणी में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश नीचे जाते हैं तो क्या मिलती है, मकर रेखा मिलती है। तो कई बार कुछ किताबों में आपको दिखेगा कि कोरल रीफ कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में मिलती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में मिलती है, तो उसे भी हम समझ सकते हैं, है ना। थोड़ा ऑलमोस्ट वही है, साढ़े तेईस और तीस में थोड़ा थोड़ा अंतर है, लेकिन हम ऐसा भी कह सकते हैं, ऐसा भी कह सकते हैं। ये पहला पॉइंट हो गया। अब दूसरा पॉइंट देखिए कि ये जो आपके कोरल रीफ होते हैं इसे कहा जाता है समुद्री वर्षावन। समुद्री वर्षावन कहने का मतलब ये है, यहाँ पे वर्षा से कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ पे आपको पता है कि पृथ्वी में कौन से ऐसे वन होते हैं जहाँ पे सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, उसका नाम है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, यानी उष्णकटिबंधीय वर्षावन। तो उष्णकटिबंधीय वर्षावन कहाँ पाए जाते हैं? जैसे आपने अमेजन फॉरेस्ट का नाम सुना होगा, ब्राजील में है, साउथ अमेरिका के। तो ब्राजील में क्या है, ब्राजील को इसलिए दुनिया का सबसे ज्यादा जैव विविधता वाला राष्ट्र कहा कह दिया जाता है। तो वैसे ही यहाँ पे देख रहे हैं कि जैसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा होती है, वैसे ही समुद्र में कोई तो ऐसी जगह होगी जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी बहुत ज्यादा होती है, तो उसमें वो जगह होता है कोरल रीफ, क्योंकि वो प्राकृतिक आवास, नेचुरल हैबिटाट बनाते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे एनिमल प्लांट की डेंसिटी बढ़ जाती है, इसलिए इसे समुद्री वर्षावन कह दिया जाता है।
क्लियर हो गया आप सभी को? थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना कि कोरल रीफ को हम याद रखेंगे कि कोरल रीफ हमेशा क्या है, ज्यादा गहराई पर नहीं मिलेगा, जहां पर सनलाइट पेनिट्रेट होके जा पाएगा वहीं पर वो उपस्थित होगा। और हम देखते हैं इसका प्रेजेंस बहुत ज़्यादा नहीं है, हम देखते हैं 2 से 3% हम देखते हैं क्या है आपके, अ, कोरल रीफ मिलते हैं, लेकिन यही 2 से 3% क्या है, लगभग लगभग 25% एक्वेटिक एनिमल्स के फूड का क्या है उसका स्रोत होते हैं। कैसे? यहाँ पे नेचुरल हैबिटाट बना, नेचुरल हैबिटाट पे छोटे-छोटे फिश आके रहने लगे, दूसरे एनिमल रहने लगे और उसका ग्रोथ डेवलपमेंट करने लगे। उसके बाद जब वो गहरे सागर में जाएंगे तो बाकी लोगों के लिए फूड बनेंगे, मतलब फूड चेन बनेगा। लेकिन अगर यही डिस्ट्रॉय कर दिया जाए तो बाकी पर क्या है, इनके अस्तित्व पे क्वेश्चन मार्क उठ जाएगा। तो खुद का प्रेजेंट 1, 2 या 3% है, लेकिन वो बाकी के 25% के लिए क्या है, फूड का निर्माण करते हैं, उससे रिलेट डायरेक्ट या इनडायरेक्ट होते हैं। ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट एग्जाम में पूछा जाता है कि कोरल रीफ के लिए अनुकूल परिस्थिति क्या होती है। 21 डिग्री सेल्सियस, 20 से 21 डिग्री सेल्सियस इनके लिए अनुकूल परिस्थिति होती है। इस बीच में देखेंगे, ये जो बीच में देखेंगे 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ लैटिट्यूड, इसमें देखते हैं टेम्परेचर ऑलमोस्ट उसका एवरेज टेम्परेचर इतना ही होता है, इसी कारण इसी जगह पे मिलते हैं। तो आपको एग्जाम में याद रखना ये पॉइंट भी पूछा जाता है। लास्ट पॉइंट आपको पूछा जाता है कोरल रीफ को सर्वाधिक कौन प्रभावित करता है। तो कोरल रीफ को सर्वाधिक कौन प्रभावित करता है, तो याद रखना कि जब भी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाती है, तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ जाती है तो उसके कारण वार्मिंग हो गया, बढ़ जाना टेम्परेचर, मतलब 21 डिग्री से क्या टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा, तो इनके लिए क्या है प्रतिकूल परिस्थिति बन जाएगी और प्रतिकूल परिस्थिति बनने पर कोरल रीफ की डेथ हो जाएगी। तो उसे डेथ जब होती है ना, तो वो जो कलर होता है इस प्रकार जो ब्यूटीफुल कलर था अब वो डिसअपियर होकर इस प्रकार वाइट हो जाता है और इसे कहते हैं कोरल ब्लीचिंग। ये भी आपके यूपीएससी, cgpsc और दूसरे अदर स्टेट प्लस व्यापम सभी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि कोरल ब्लीचिंग क्या है। तो कोरल ब्लीचिंग को मैं थोड़ा बता देता हूं। कोरल ब्लीचिंग में यहाँ पे थोड़ा सा कंसेप्ट है जो मैंने अभी बताया, उसी को अप्लाई करना है। देखो दो प्रकार की चीजें मैंने लिया था, एक लिया था जू जेंथिली। तो जू जेंथिली क्या कर रहा है भाई, ये कर रहा है फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस कर रहा है, क्या बना रहा है आपकी, क्या है फूड बनाया प्लस क्या बनाया ऑक्सीजन, ठीक। इसको कौन खा रहा है, इसको कौन यूटिलाइज कर रहा है, ये इसका नाम है कोरल, ठीक है। कोरल क्या कर रहा है इस पर डिपेंड है। अब मान के चलो ग्लोबल वार्मिंग हो गया, टेम्परेचर बढ़ गया, कार्बन का एमिशन तेज हो गया, तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने पर फोटोसिंथेसिस की दर बढ़ जाती है, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस इंक्रीज, तो फूड ज़्यादा बना, ऑक्सीजन ज़्यादा बना। तो ये जो ऑक्सीजन फूड इसे यूटिलाइज कर रहा था, कौन कर रहा था, कोरल।
इस पर ये ज़्यादा क्या है, सप्लाई होने लगेगा। तो कोरल कहता है मुझे और नहीं चाहिए ऑक्सीजन, फूड और नहीं चाहिए, मेरे पास है सफिशिएंट। लेकिन ये जो सप्लाई है चलते ही रहता है, क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस का रेट ज़्यादा हो गया, दर ज़्यादा हो गया है। तो ये इतना बढ़ता इतना बढ़ता है कि इसे क्या है, नलीफाई करने के लिए, प्रतिसंतुलित करने के लिए क्या करता है, अपने आप को डिटैच कर लेता है। ठीक है, दो कंडीशन हो सकता है, या तो इसको डिटैच कर देगा या जूज़ैंथिली फोटोसिंथेसिस कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि उसमें क्लोरोफिल का पिगमेंट मिलता है, इस कारण हरा होता है। ये पिगमेंट को कम करे, एक केस ये हो सकता है, दूसरा ये डिटैच हो गया, ये केस हो सकता है। तो ये क्या करता है, अपने आप को डिटैच कर लेगा। अगर क्लोरोफिल कम होगा तो फूड जो है कम बनने लगेगा तो प्रॉब्लम, अगर क्लोरोफिल रहने देगा तो ज़्यादा बन गया, और ज़्यादा बन गया तो क्या, ज़्यादा ऑक्सीजन फूड सप्लाई, तो अपने आप के लिए इसके लिए क्या है, प्रतिकूल परिस्थिति बन गई, तो अपने आप को डिटैच कर लेगा। डिटैच जैसे ही करेगा ये जूज़ैंथिली क्या है, डिस्ट्रॉय होना चालू हो जाएगा। कोरल के पास जितना ऑक्सीजन था, जितना फूड था, उसे यूज करेगा, उसके बाद उसकी भी डेथ हो जाएगी। और डेथ हो जाने पर इसे हम कहते हैं प्रवाल विरंजन। क्या कहते हैं? प्रवाल विरंजन, यानी फिर कोरल रीफ कहते हैं। ठीक है, या सॉरी कोरल ब्लीचिंग कहते हैं, कोरल ब्लीचिंग। ठीक है, इस प्रकार यहां पे देखें this one, ये है कोरल ब्लीचिंग, जिसमें कलर डिसअपियर हो जाना, कलर का गायब हो जाना। तो ये पांच छह फैक्ट आपको याद रखना था आपकी कोरल रीफ से रिलेटेड, मोर देन सफिशिएंट है जितना कंटेंट बताया हूं। एग्जाम में यहीं से क्वेश्चंस आएंगे। अंतिम देख लेते हैं भारत में कहां कहां पाया जाता है। तो जैसे मैंने बताया 90% क्या है आपकी अंडमान निकोबार में 90% मिलता है अंडमान निकोबार में। बाकी जगह देखते हैं गल्फ ऑफ मन्नार, लक्षद्वीप और गल्फ ऑफ कच्छ, कच्छ की खाड़ी है ना। बाकी तटीय क्षेत्र में कुछ कुछ कम मिलता है, याद रखना। ज्यादा गहरे सागर में नहीं मिलेगा, क्लीन वाटर में मिलता है, ज्यादा पॉल्यूटेड वाटर में नहीं मिलेगा, याद रखना है। ठीक है, तो ये बातें चार जगह याद रखना, कच्छ की खाड़ी, लक्षद्वीप, गल्फ, मन्नार की खाड़ी और अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार में सबसे ज्यादा। चलिए अब अगला कंटेंट आता है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, के एल एन पी कहा जाता है। तो ये दुनिया का पहला ऐसा फ्लोटिंग क्या है, राष्ट्रीय उद्यान है। क्या फ्लोटिंग राष्ट्रीय उद्यान है? तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, दुनिया का पहला। कहां पे है? लोकटक झील पे। लोकटक झील कहां पे है? मणिपुर पे है। अब आप सोच रहे हैं ये क्यों हम पढ़ रहे हैं, तो यहां पे सबसे पहले देखिएगा एक फेमस स्पीसीज या एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रजाति मिलती है, उसका नाम है सांगई। सांगई इसे हम कह सकते हैं डांसिंग हिरण या डांसिंग डियर भी कह सकते हैं, या भौह वाली जो है डियर भी कहते हैं, ब्रो एंटर्ड एंटर्ड डियर भी कहते हैं। इनका जो है ये क्या है, प्राकृतिक आवास था।
प्राकृतिक आवास है कह सकते हैं, नेचुरल हैबिटाट है। आपको एग्जाम में पूछा जाता है ना, cgpsc में ऐसे पूछा गया है कि जैव विविधता की सर्वाधिक हानि कब होती है, तो इधर दे दिया प्रदूषण, इधर दे दिया ग्लोबल वार्मिंग, इधर उधर बहुत सारे ऑप्शन दिए होते हैं, लेकिन आप उन सब चीज को छोड़ के सीधा फोकस करना है नेचुरल हैबिटाट पर, कि नेचुरल हैबिटाट जब डिस्ट्रॉय होगा तो जैव विविधता की सर्वाधिक हानि होगी। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखना है। तो सांगई हिरण का क्या है, ये नेचुरल हैबिटाट है। इसे क्या है, 1950 के डिकेड में ये सांगई हिरण को क्या कर दिया गया था, एक्सटिंक्ट मान दिया गया था, विलुप्त हो गया मान लिया गया था। और विलुप्त होने के बाद फिर से इसे देखा गया मणिपुर के इस केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में। इस कारण क्या है, ये न्यूज पे है, पॉइंट नंबर वन। अब अगर हम इसका स्टेटस देखें, आईयूसीएन का स्टेटस देखें, है ना, इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन में इसका स्टेटस देखते हैं तो ये अपेंडिक्स वन में आता है। इवन सीटेस, सीटेस के बारे में पहले मैं बता चुका हूं, सीटेस के भी अपेंडिक्स वन में आता है। और अभी जो पहले एक्सटिंक्ट हो गया था, विलुप्त हो गया था, अचानक फिर से मिला, तो इसका अभी का स्टेटस क्या है, तो ये आता है संकटग्रस्त या फिर कह सकते हैं इंडेंजर्ड, संकटग्रस्त या इंडेंजर्ड में ये आता है। ठीक है, ये याद रखना है। अभी बातें खत्म नहीं हुई है, बहुत सारे कंटेंट है इसमें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अब यहाँ पे इसका एक हिस्टोरिकल, अ, जो है क्या रीजन भी है। तो देखिए, अगर इस पार्ट को देख रहे हैं कि लोकटक झील को, तो लोकटक झील भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है। ठीक है, मीठे जल की झील है, है ना, फ्रेश वाटर क्या है आपका लेक है, और भारत की सबसे बड़ी है, याद रख लेना। लोकटक झील में एक चीज पाया जाता है, इसका नाम है फुमड़ी। फुमड़ी क्या होता है, वेजिटेशन, सॉइल और ऑर्गेनिक मैटर का एक मिश्रण है। और इस प्रकार देख रहे हैं पूरा नेशनल पार्क इसी प्रकार फुमड़ी से लाइक इस प्रकार जो है तैरता हुआ दिखेगा। और एक ऐसा, आ, नेशनल पार्क पूरा तैर रहा है, किसके ऊपर तैर रहा है, लोकटक झील के ऊपर तैर रहा है। और ये फुमड़ी के कारण यहाँ पे बहुत सारे दूसरे एनिमल्स को भी नेचुरल हैबिटाट मिल जाता है। दूसरा ये देख रहे हैं कि थोड़ा उथले पानी में होते हैं, ज़्यादा गहराई नहीं होती है, तो इसलिए हम इसे हम वेटलैंड में भी गिन सकते हैं। तो इसे हम रामसर वेटलैंड में भी हमने शामिल किया था। तो 1990 में हम देखते हैं यहाँ पे इसे क्या दिया गया था, रामसर वेटलैंड में शामिल किया गया था। और उन्नीस सौ तिरानवे में मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में भी इसे शामिल किया गया था। अभी बताऊंगा मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में तीन ऐसे महत्वपूर्ण, आ, कहना चाहिए वेटलैंड है भारत में जिनको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया गया था, है ना। अभी थोड़ी देर में पढ़ेंगे, फिलहाल आपको इस पॉइंट को पहले कवर करते हैं। तो ये जो केबुल लामजाओ है, तो यहाँ पे फिर से क्या है, डांसिंग डियर, एक ऐसा हिरण जो डांस करती है, आप यूट्यूब में देख भी सकते हैं इसे।
तो डांस करती है तो वो एक, एक कहना चाहिए विशिष्ट प्रकार की प्रजाति है, है ना। तो वो क्या है, फिर से मिलने के कारण अब इसके संरक्षण को लेकर बात की गई है। एक बात ये थी। दूसरी बड़ी बात की कि ये जो लोकटक झील है मणिपुर की Economy में या उनकी अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा योगदान दे रहा है, क्योंकि वहां से सिंचाई, वहां से फिशिंग करना, मछली पकड़ना, उस पे बहुत सारे नए नए प्रकार के क्या हैं, आ-, आजीविका के साधन बनना, ये सब क्या है, डिपेंड था। तो मणिपुर के लिए क्या है, लोकटक झील या ये केबुल लमजाओ एरिया अपने आप में बहुत फेमस था, बहुत जो है उनके लिए इंपॉर्टेंट है। अब याद रखिएगा इसका एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी है कि यहाँ पे इसको लेकर एक नया अपडेट या एक नया डिसीजन लिया गया है कि हम ये जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है इसे हम क्या करेंगे, दूसरी जगह शिफ्ट करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ये नेशनल पार्क को कैसे शिफ्ट करेंगे, भाई ये फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, तैरता हुआ नेशनल पार्क है, तो इसे कम से कम करीब छह किलोमीटर आसपास साइड में कहीं पे शिफ्ट करने की बात कही गई है। ठीक है, वो किलोमीटर इंपॉर्टेंट नहीं है, फिलहाल शिफ्ट करने की बात की गई है, जिसे लोकल पीपल ऑफ मणिपुर या local people of near, uh, that K L N M P है ना, उसके आसपास रहने वाले लोग क्या हैं उसे अपोज कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इसके कारण ये सांगई हिरण पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। आप भले कह रहे हैं कि वहां शिफ्ट करेंगे तो फायदा होगा, लेकिन इसका कोई लॉजिक नहीं है, क्योंकि आप उनके नेचुरल हैबिटेट को डिस्ट्रॉय करोगे। Point number one. Point number two, ये कहा गया है कि आप शिफ्ट क्यों कर रहे हैं, तो कारण ये बताया गया कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये बताया गया, आज़ाद हिंद फौज जानते होंगे है ना, इंडियन नेशनल आर्मी I N A जिसे कहते हैं, उसे कौन बनाया था, उसमें हम देखते हैं आज़ाद हिंद फौज जो है वो डायरेक्टली रिलेट होता है आ, जो है आ, बहुत फेमस स्वतंत्रता सेनानी है ना, जिनको कहा जाता है सुभाष चंद्र बोस। तो सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड है। तो सबसे पहले यहाँ पे पूर्वोत्तर भारत में पहले ध्वज जो है राष्ट्रीय ध्वज यहीं फहराया गया था, कहाँ पे, इसी के एल एन एम पी के पास। तो वहां पे एक अंतरा, एक जो है स्मारक बनाने की बात की जा रही है, एक कहना चाहिए धरोहर हेरिटेज बनाने की बात की, हेरिटेज स्मारक बनाने की बात की जा रही है। तो वहां पे उनका स्टैच्यू बनेगा, वहां पे कह सकते हैं एक ऐसा म्यूजियम बनेगा और वो म्यूजियम को एक टूरिज्म के पॉइंट ऑफ उससे डेवलप किया जाएगा। इसीलिए क्या किया जा रहा है, इसे के एल एम पी को शिफ्ट किया जा रहा है, तो वहां स्मारक बनेगा, टूरिज्म बढ़ेगा, समथिंग लाइक that, बहुत सारी बातें हो, होंगी। तो उसे लोकल पीपल क्या कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं। वो क्यों अपोज कर रहे हैं, क्योंकि ये एरिया उनके आजीविका से रिलेटेड था दूसरा ये एरिया में क्या है, सांगई हिरण को जो है बेसिकली इनके विलुप्तीकरण पर फिर से क्वेश्चन मार्क उठेगा, क्योंकि जितने भी वाइल्ड लाइफ लवर हैं या वाइल्ड एनिमल्स लवर हैं वो सब भी अपोज कर रहे हैं, लेकिन सरकार अपने पीछे पड़ी हुई है कि इसे स्मारक बनाएंगे समथिंग, ठीक है। तो फिलहाल जो भी सही गलत जो भी मैटर है फिलहाल न्यूज़ पे है, इसे याद रखिएगा। लोकटक झील पर बेस्ड है, इसे याद रखिएगा। केएलएनपी बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, क्योंकि ये डांसिंग डियर एकमात्र ऐसी जगह है जो भारत में मिलती है जहाँ पे इंडेंजर टाइप का स्पीसीज मिलता है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा रामसर वेटलैंड के बारे में बताऊंगा। ये देख रहे हैं, ये है आपका सांगई या डांसिंग हिरण या ब्रो एंटल्ड जो है डियर हम कह सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा इसके इससे रिलेटेड आपकी वेटलैंड। तो दो नाम देखिए, एक रामसर वेटलैंड और दूसरा मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड क्या होता है, देखो पहली बात तो आपको मैं ये बता दूं कि वेटलैंड जो होता है दो इकोसिस्टम का मिलन स्थल होता है। तो दो इकोसिस्टम का मिलन स्थल ये वाला पार्ट हो गया, जिसमें कि यहाँ पे वेटलैंड है तो आधा क्या है भूमि, आधा क्या है लैंड और आधा क्या है यहाँ पे पानी। तो दोनों के कॉम्बिनेशन से ये क्या है, एक ऐसा तीसरे प्रकार का, जैसे भूमि है तो ए टाइप का इकोसिस्टम, पानी है तो एक्वेटिक इकोसिस्टम बी, और जो सी है वो ट्रांजिशन इकोसिस्टम सी हो गया, जिसे हम कहते हैं इकोटोन कहते हैं, इकोटोन कहते हैं, ठीक है। और इकोटोन यानी संक्रमिका में क्या होती है, बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच होती है। तो एक जितने भी वेटलैंड है, वेटलैंड यानी कि दलदली, मार्शी लैंड या जो कह सकते हैं जो कम गहराई वाले जितने भी झील होते हैं, है ना, मोस्टली झील को वेटलैंड में शामिल कर लिया जाता है। तो उनमें क्या है, यहाँ पे एक, एक जो है लोकटक झील है, तो लोकटक झील में भी इसे भी वेटलैंड में शामिल किया गया था। तो लोकटक झील को हमने देखा 1990 में हमने रामसर साइट में शामिल तो कर लिया, मतलब एक ऐसा वेटलैंड जो बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वेटलैंड हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं बायोडाइवर्सिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि उनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। अब इसमें क्या है, ऐसे वेटलैंड जिनमें क्या होते हैं, जिनमें किसी प्रकार का संकट आ सकता है, जिसमें किसी भी प्रकार की जो है मानवीय गतिविधियों के कारण, प्रदूषण के कारण या किसी भी ऐसी एक्टिविटी के कारण इन पर संकट उत्पन्न हो सकता है, तो उसे तुरंत मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल कर लिया जाता है। तो 1990 में ये बना, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में क्या कर दिया गया, उन्नीस सौ तिरानवे में मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल कर दिया गया, ठीक है। इसी साल हम देखते हैं एक और नाम है, उसका नाम है क्या है, भरतपुर Bird sanctuary, Bharatpur bird sanctuary की और क्या नाम कहा जाता है? केवलादेव नेशनल पार्क कहा जाता है। केवलादेव नेशनल पार्क को भी क्या है, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल कर दिया गया। तो संकट कैसे आया था? सबसे पहले यहाँ पे देखें, लोकटक पर क्या है, लोगों का जो है अतिक्रमण बढ़ गया था, ज्यादा उस पर संसाधनों पर दबाव बढ़ रहा था, तो थोड़ा सा यहाँ पे इस पर संकट आ गया, तो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल कर दिया गया। भरतपुर या जिसे केवलादेव नेशनल पार्क कहते हैं, पानी की कमी हो गई क्योंकि राजस्थान में ये, तो पानी की कमी हो जाने के कारण क्या है, आ, आ, लाइक केवलादेव को क्या है, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में डाल दिया गया था। और तीसरा नाम है, उसका नाम है चिल्का लेक, तो चिल्का लेक को भी इसी वर्ष शामिल कर दिया गया था। तो चिल्का झील क्यों इस पर संकट आ गया था? क्योंकि यहाँ पे है ना, आ, कह सकते हैं गाद ज्यादा जो है गाद जमा होने के कारण जो है इसे मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल कर दिया गया था। बाद में इसने इसे जो सिल्टेशन यानी गाद जो था इसको हटाया गया और वर्ष 2002 में इसे चिल्का लेक को क्या कह दिया जाए, पुरस्कार भी दिया गया था, अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेवल पे प्राइज भी मिला था क्योंकि इसको सॉल्व कर लिए थे। और अभी देखेंगे हम मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में ये तीनों ही शामिल नहीं है, मतलब वो जो आ, संकट था उसमें हमने क्या कर दिया, हटा दिया था। ठीक है, ये बातों को आपको ध्यान रखना है कि ये Chilka lake, Bharatpur bird sanctuary और तीसरा नाम है लोकटक झील, ये तीनों वेटलैंड हैं और तीनों मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में पहले शामिल हो चुके हैं। ठीक है, तो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल होना अच्छी बात नहीं है, अच्छी बात ये है वो पुरस्कार लेना या कि अच्छा उसका प्रबंधन करना। ठीक है, अब अगर हम वेटलैंड की बात कर रहे हैं तो एक वेटलैंड से रिलेटेड एक और फैक्ट है, तो वेटलैंड से रिलेटेड एक और फैक्ट है, उसका नाम है यहाँ पे देखिए कि भारत का पहला पक्षी गांव, first bird village of India. तो बर्ड विलेज ये कहाँ मिला है? राजस्थान में मिला है। तो राजस्थान के उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है जिसका नाम है मेनार गांव। तो मेनार गांव में देखते हैं उनमें दो झीलें हैं, एक ब्रह्मा दूसरा धंध। ये दोनों में बड़ी संख्या में प्रवासी पक्षियां आते हैं और इनको क्या कोई डिस्टर्ब नहीं करता। इनकी अब इनको क्या है, राजस्थान सरकार ने एक कहना चाहिए इनिशिएटिव लिया है कि वो राज्य स्तर पे जो भी डिसीजन ले सकते थे नई वेटलैंड में उसे अधिसूचित किया जाना उन्होंने फैसला किया है। अगर ऐसा कर लेते तो आने वाले समय में ये रामसर वेटलैंड जो है बन सकता है। ठीक है, रामसर वेटलैंड बनेगा तो इन झीलों का ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रबंधन हो सकेगा, अंतर्राष्ट्रीय फंड मिलेगा। और अगर ऐसा हम कर लेते हैं तो यहाँ पे जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी बढ़ जाएगी, जो इकोसिस्टम के लिए अच्छा माना जाता है।
ठीक है, हम कहाँ रहना पसंद करते हैं? जहाँ पे अच्छा शांत वातावरण हो, जहाँ पे ग्रीनरी हो, जहाँ पे क्लाइमेट बहुत क्लीन हो, जहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स ज़्यादा अच्छा हो। वो सब कहाँ मिलता है? जहाँ पे इकोसिस्टम संतुलित होता है, बैलेंस होता है। ठीक है, तो ये बातें ध्यान रखनी है। और बायोडाइवर्सिटी तो हमेशा इंपॉर्टेंट होता है, उसी बायोडाइवर्सिटी के कारण हम आप जीवित हैं। अगर बायोडाइवर्सिटी लॉस हुआ तो फूड चेन टूटा, फूड चेन टूटा मतलब एक दूसरे एनिमल प्लांट पर क्या है आपकी जो है खतरे आ जाते हैं, यानी एक दूसरे पर डिपेंडेंसी खत्म हो जाएगी तो फाइनली इकोलॉजिकल सर्विसेज जो है डिस्टर्ब हो जाती हैं, और इकोलॉजिकल सर्विस के कारण तो हम जीवित हैं। आप जीवित रह सकते हैं बिना साग भाजी वेजिटेबल्स या ग्रीन चीज़ों को खाकर? नहीं रह सकते। आप खा सकते हैं, आप, आप किसी भी बिना फूड के जो है रह सकते हैं? नहीं रह सकते। तो वो फूड कहाँ से मिलता है? किसी न किसी नेचुरल पार्ट से मिलता है। आप वेजिटेरियन है तो साग भाजी वेजिटेबल्स वगैरह खा रहे हैं, आप नॉन वेजिटेरियन है लेकिन हमेशा हम एकदम कार्निवोर्स तो है नहीं, मांसाहारी तो है नहीं, हम सर्वाहारी हैं, है ना। इन जनरली हम देखें तो, तो एनिमल प्लांट दोनों पर डिपेंडेंसी है। तो जब एनि प्लांट ही नहीं होगा तो एनिमल कहाँ से आएगा? क्योंकि स्टार्ट होता है फूड चेन कहाँ से स्टार्ट होता है? प्लांट से स्टार्ट होता है। प्लांट्स आर द प्रोड्यूसर, उत्पादक होते हैं, and all green plants are the producer, सभी हरे पौधे उत्पादक हैं। यदि उत्पादक हैं तो फिर शाकाहारी का अस्तित्व है, हर्बीवोर्स का अस्तित्व है। अगर प्रोड्यूसर ही नहीं रहा तो बाकी हर्बीवोर्स कहाँ से आएगा? नहीं आएगा। ये बात सभी को समझ में आ रही है। चलिए अब यहाँ पे देखना इसका इंपॉर्टेंस पक्षी गांव क्यों कह दिया गया कि दो झील थी तो यहाँ पे ये बहुत सारे वैरायटी ऑफ बर्ड्स आते थे और इतनी बर्ड्स की 150 से भी ज़्यादा प्रजातियां सर्दियों के मौसम में यहाँ पे आके स्थानीय समय में रहते हैं। जैसे कि हम देखते हैं बर्ड फेस्टिवल मनाया जाता है, छत्तीसगढ़ में बर्ड फेस्टिवल मनाया गया था, ठीक है, उनको जो है प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया था। तो ये बेसिकली क्या है कि दूसरे ऐसे ठंडे प्रदेशों में, ये कब आ रहे हैं देखो सर्दियों के मौसम में, तो सर्दियों के मौसम में उधर और सर्दी होती है बहुत ज़्यादा, temperature minus twenty thirty minus thirty forty में चला जाता है। तो किसी भी एनिमल्स प्लांट के लिए, एनिमल्स के लिए खासकर वहाँ पे सर्वाइवल कंडीशन बहुत मुश्किल हो जाता है। तो वो क्या करते हैं, माइग्रेट करके आ जाते हैं। तो भारत के भरतपुर बर्ड सेंचुरी, यहाँ पे देख रहे हैं बर्ड विलेज, चिल्का लेक, या दूसरे इवन छत्तीसगढ़ के आप देख रहे हैं कि बेमेतरा एरिया में, गिधवा एरिया में, ये सब जो एरिया में क्या है आके यहाँ पे माइग्रेट करके रहने लगते हैं और अपना काफ़ी लंबा समय है। ठंड का सीजन स्टार्ट होता है नवंबर आसपास, तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, फिर अप्रैल में जब समर चढ़ने लगता है तब वो अपने घर वापस लौट के जाते हैं। मतलब पाँच से छः महीने यहाँ पे यहाँ पे अपना समय गुजार रहे हैं, मतलब उनका ब्रीडिंग पीरियड भी ये हो सकता है। अगर ऐसा रहा तो बायोडाइवर्सिटी बढ़ेगा।
यस और नो? तो ये पॉइंट आप सभी को समझ में आ रहा है। तो कहाँ कहाँ से देखो, मिडिल ईस्ट से आते हैं, यूरोप, मंगोलिया, साइबेरिया, सब जगह से आते हैं। तो इसलिए ब-, छत-, राजस्थान सरकार ने इसे बर्ड विलेज कहा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंटेंट है, याद रखना। राजस्थान का मत सोचिएगा, ये क्या है, ब-, भारत के कंटेक्स्ट में भी एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट है, ठीक है। तो ये भी क्या है, बेसिकली वेटलैंड से रिलेटेड है, वेटलैंड से रिलेटेड है। नेक्स्ट देखिए कि ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन आपके अमोनिया, ठीक है। ग्रीन हाइड्रोजन तो हाइड्रोजन और अमोनिया, तो अमोनिया हाइड्रोजन क्यों इंपॉर्टेंट है पहली बात समझना होगा। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, it is the fuel of future. दुनिया के लिए हाइड्रोजन अपनी जो रिन्यूएबल एनर्जी है, आपके जो है नवीकरणीय ऊर्जा है, इस लक्ष्य को पाने में हाइड्रोजन बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है। दूसरी बात यहाँ पे देखेंगे, हाइड्रोजन को जो है एच टू ओ, पानी एच टू ओ यानी पानी में एच और ओ है, दो एलिमेंट है, दो तत्व है। और अमोनिया में देखते हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है, ठीक है। तो हाइड्रोजन दोनों में कॉमन है। तो हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलाइजर एक ऐसा सिस्टम होता है, ठीक है, जिसमें बे-, बेसिकली इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है, ठीक है, जिसमें कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को दोनों के सेपरेट करेंगे और हाइड्रोजन को हम क्या करेंगे, अलग से सेपरेट कर लेंगे, लाइक this one. ये हाइड्रोजन को हमने अलग से सेपरेट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, एटमॉस्फेरिक जो है आपका नाइट्रोजन या पा-, वायु में जो नाइट्रोजन मिल रहा है, आपको पता होगा 78.08% ये क्या है, नाइट्रोजन होता है। नाइट्रोजन को हम यूज़ करके हम क्या कह सकते हैं, इस अमोनिया के साथ इस हाइड्रोजन का रिएक्शन करके हम क्या करते हैं, अमोनिया बना सकते हैं। अब अमोनिया जब बन गया तो ये अमोनिया ध्यान रखना, ये ग्रीन अमोनिया होना चाहिए। मतलब हम ऐसा अमोनिया बनाने का ऐसा सिस्टम बनाएंगे जिसमें कि बिल्कुल भी कार्बन का एमिशन नहीं होगा, कार्बन का उत्सर्जन नहीं होगा। तो अगर ऐसा करते हैं तो देखो ये अमोनिया, अमोनिया मतलब एन एच थ्री और एन एच थ्री यानी कि अम-, अमोनिया का ये पार्ट जो है यूज किया जाता है बेसिकली फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्री में। जैसे कि हम देखते हैं एक किसान कितने सारे फर्टिलाइजर को यूज करता है, urea N H two C O N H two, उसमें भी अमोनिया है, ठीक है, अमोनियम तो है ही उसमें। वैसे ही देखते हैं कि डाई अमोनियम फास्फेट डी A P, तो उसमें भी अमोनिया है। तो बिना यूरिया बिना डी ए पी क्या किसान अभी की स्थिति में खेती कर सकता है, धान की खेती कर सकता है कि नहीं कर सकता? ठीक है, वो करेगा आपके मैन्योर या देसी खाद से, है ना, आपके गोबर खाद से, लेकिन जो अभी हम चले, आप जो सिस्टम चले आ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा फर्टिलाइजर यूज़ करते करते मिट्टी की जो फर्टिलिटी है वो ऑलरेडी डिक्रीज हो गई। तो बार बार हम देखेंगे उसमें फर्टिलाइजर्स को डालना ही पड़ेगा। अगर हम मैन्योर यानी देसी खाद को हम यूज़ करेंगे तो प्रोडक्शन तो होगा लेकिन कम होगा, और लंबे समय तक अगर हम मैन्योर यूज करेंगे तो वापस उसकी फर्टिलिटी रिस्टोर हो सकती है, वो अलग मैटर है। लेकिन फिलहाल अमोनिया जो होती है फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्री में, दूसरा जितने भी जो ऑयल रिफाइनरीज वगैरह हैं वहाँ पे भी यूज़ की जाती है।
अब अगर हम इसे हम इस प्रकार बनाएं कि सब चीज़ें ग्रीन हो, ये एच टू ओ से एच हाइड्रोजन बन रहा है, वो यूज़ किया जा सकता है फ्यूल के तौर पे। इसी हाइड्रोजन का यूज़ करके हम हैबर मेथड, आप जानते होंगे हैबर विधि बहुत फेमस है, अमोनिया बनाने की हैबर विधि आप स्कूल्स में पढ़े होंगे। तो वहां पे हम क्या देखते हैं, हाई टेम्परेचर प्रेशर पे यही तो करते हैं आपका नाइट्रोजन हाइड्रोजन को मिला के अमोनिया बनाते हैं। तो ये पॉइंट आपको बताना था। तो अगर हम ग्रीन हाइड्रोजन बनाएंगे तो ग्रीन अमोनिया भी हमको मिल सकती है, और बेसिकली हम इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। जैसे हम बहुत सारे फर्टिलाइजर्स को एक्सपोर्ट करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, तो इंपोर्ट करते हैं तो हमारे पास वो सिस्टम है नहीं, इसलिए फर्टिलाइजर्स इतने कॉस्टली बिकते हैं। तो पहली बात तो आपको ध्यान रखना है, हाइड्रोजन भारत के ऊर्जा लक्ष्यों को पाने में बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती है। ठीक है, आपको पहले भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भारत के रिन्यूएबल एनर्जी लक्ष्य क्या है, 2021 का पीएससी का प्रीलिम्स का पेपर में आया हुआ था। अब इस बार आपको एक और इम्पॉर्टेंट डेट याद रखना है, पहले भी मैं बताया चुका था ऑलरेडी, प्रीवियस सेशन उस समय के दौरान में मैं बताया हुआ था ऑलरेडी कि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट एग्जैक्टली पूछा गया था। नाउ आपको फिर से मैं अवेयर कर रहा हूँ, आपको पूछा जा सकता है हाइड्रोजन प्रोडक्शन का कितना टारगेट है ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन का। तो पहले ये ओनली वन मिलियन टन था, एक मिलियन टन था, अब उसे रिव्यू करके उसे पाँच मिलियन टन मतलब इंटू फाइव टाइम्स, पाँच गुना बढ़ा दिया गया है। दो हज़ार तीस तक पाँच मिलियन टन हम ग्रीन हाइड्रोजन प्रोड्यूस करेंगे, ये याद रखना, very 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 important content है पाँच मिलियन टन। ठीक है, अब यहाँ पे अगर हम ग्रीन हाइड्रोजन अमोनिया बना लेंगे तो उसे हम अपने पावर एक्सचेंज या रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्शन या एक्सचेंज, खरीदने बिकने सभी चीज़ों हम यूज़ कर सकते हैं। इवन गवर्नमेंट के द्वारा बहुत सारा यहाँ पे सब्सिडी भी प्रोवाइड है, जिसमें कि देख रहे हैं कि अगर किसी भी डेवलपर के माध्यम से भी हम कहीं पे पावर प्लांट स्थापित करते हैं तो वहाँ पे आ, कहना चाहिए आपको बहुत सारी चीज़ें फैसिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगी, पूरी तरह से परमिशिबल है, याद रखना है। ये वही चीज़ें हैं, देखो प्रोडक्शन, ठीक है, प्रोडक्शन ये बेसिकली याद रखना सोलर एनर्जी विंड एनर्जी में इलेक्ट्रोलाइजर यूज़ किया जाता है, उसकी मदद से हम यूज़ कर सकते हैं क्या, इलेक्ट्रोलिसिस करके हाइड्रोजन बनाएंगे, हाइड्रोजन बना, हाइड्रोजन को यहाँ पे एयर सेपरेशन से नाइट्रोजन के से एयर सेपरेट करने के बाद हाइड्रोजन प्लस नाइट्रोजन यूज़ किए तो यहाँ पे देखेंगे फाइनली अमोनिया बना। इसका एप्लीकेशन मल्टीपल जगह पे यहाँ पे दिया हुआ है एक्सपोर्ट को लेकर, इवन एक्सपोर्ट तो करेंगे साथ साथ हम फर्टिलाइजर्स बनाएंगे, ठीक है, याद रखना रिफाइनरीज में यूज होगा। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। भारत की ऊर्जा सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर हो सकता है। क्यों? क्योंकि भारत का अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट ऑयल क्या है इंपोर्ट से आता है, गैस का तिरेपन परसेंट सब इंपोर्ट से आता है।
दूसरी बड़ी बात समझिए कि अभी, अभी जो, अभी का जो समर सीजन गया ना, जो गर्मी का सीजन गया, इस समर सीजन में क्या हो रहा था कि कोयले पर जबरदस्त दबाव पड़ा। इतना ज्यादा दबाव पड़ा कि हम देखेंगे कि ये हसदेव वाला मैटर भी आ गया इसी बीच में कि कोयले का प्रो-, कोयला प्रोड्यूसिंग स्टेट जो है, जैसे छत्तीसगढ़, झारखंड, आपके उड़ीसा, इन राज्यों में क्या है, दबाव बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो बेसिकली आपको ध्यान रखना होगा कि ये जो अगर कोयला का भी देखते हैं ना, हमारा थर्मल पावर पे डिपेंडेंसी टोटल एनर्जी का अराउंड 69.8%, मतलब मोटा मोटा 70% तक है, और 70% सिर्फ थर्मल पावर है। तो आप पे आपकी जो ऊर्जा जो है मतलब बहुत ज्यादा अच्छी स्थिति में नहीं है कि एक ही एनर्जी पे डिपेंडेंसी है। तो इसलिए ध्यान रखना होगा कि रिन्यूएबल एनर्जी का जो टारगेट है वो हमको पाने में मदद करेगा। आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि 2030 तक भारत की नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्य कितना वॉट है। ठीक है, एग्जाम में पूछा जा चुका है, मैं पहले भी बता चुका हूं, फिर से मैं आपको क्वेश्चन पूछ रहा हूं ये, क्योंकि अभी 2030 आया नहीं है, आने वाले समय के लिए भी इंपॉर्टेंट है वो। ठीक है, और ये तो आपको मैंने बता ही दिया। नाउ चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड में हम चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में देखिएगा purple revolution. Purple revolution I think ये विजिबल है आप लोगों को। ठीक है, पर्पल रिवॉल्यूशन देखिए, हमने जैसे देखा है ग्रीन रिवॉल्यूशन, हम देखते हैं कि व्हाइट रिवॉल्यूशन, हम देखते हैं कि अलग-अलग प्रकार के, अ, कहना चाहिए रेड रिवॉल्यूशन या दूसरे प्रकार के रिवॉल्यूशन आते हैं। आप कह सकते हैं येलो रिवॉल्यूशन आता है, है ना, ग्रीन, हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, आपके पीली क्रांति, है ना, लाल क्रांति, ऐसे बहुत सारी क्रांति आती है जो एग्जाम में पहली बार कई बार पूछे जा चुके हैं। अब यहाँ पे समझिए एक नया शब्द है, इसे कहते हैं पर्पल रिवॉल्यूशन, और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। याद रखना है कि वर्ष 2016 में, वर्ष 2016 में क्या किया गया था, एरोमा मिशन लॉन्च किया गया था। एरोमा मिशन का एरोमा मतलब एरोमेटिक, यानी कि वो खुशबू। तो किसमें खुशबू होती है, जितने फ्लावर्स में खुशबू होती है, तो फ्लावर की खेती को फ्लोरिकल्चर कहते हैं। फ्लोरिकल्चर यानी कि फ्लावर की जो है ज्यादा से ज्यादा हम भारत में खेती की जाए, जैसे कि आप लेवेंडर को देखते हैं, गुलाब को देखते हैं, या जितने भी एसेंस वाले, ये सुगंध वाले, इवन मेहंदी, आ, कह सकते हैं मिंट, ठीक है, मेंथॉल, ये सभी चीजों को प्रोत्साहन दिया गया कि हम भारत में क्या है एरोमा मिशन लाएंगे। और एरोमा मिशन के अंतर्गत भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में, खासकर जहां पे खेती थोड़ा सा अच्छे से नहीं हो पाती है, जैसे कि हम देखते हैं महाराष्ट्र का विदर्भ वाला एरिया जहाँ पानी की कमी होती है, मराठवाड़ा क्षेत्र, उड़ीसा का जो है एक काफ़ी ऐसा क्षेत्र जहाँ पे खेती वगैरह अच्छे से नहीं हो पाती है। इवन राजस्थान का बहुत बड़ा पार्ट जो है हम देखते हैं वहाँ पे खेती संभव नहीं हो पाता क्योंकि डेजर्ट है। तो जो प्रतिकूल जगह होते हैं जहाँ पे अच्छी से नहीं हो पाती वहाँ फ्लोरिकल्चर हम कर सकते हैं। तो एरोमा मिशन लाया गया था बेसिकली फ्लावर्स को ज़्यादा अच्छे से आ, हम जो है स्प्रेड करें, ज़्यादा से ज़्यादा उसकी खेती को क्या है प्रोत्साहित करें, जिससे कि क्या है फ्लावर्स ज़्यादा होंगे, उसका एसेंस या उसके निष्कर्ष से हम क्या बनाएंगे, उसका आ, कहना चाहिए निष्कर्ष से हम बनाएंगे, आ, कहना चाहिए हम अलग-अलग प्रकार के सुगंधित चीज़ें से अगरबत्ती हो गया, आपके फ्रेगरेंस हो गए, डिओड्रेंट हो गए, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हम यूज़ करेंगे और ये काफ़ी कॉस्टली बिकते हैं, एक लीटर दस दस हज़ार तक की कीमत हो सकती है। तो ऐसे ही यहाँ से ही इस एरोमा मिशन से ही जन्म हुआ है किसका, आपके लेवेंडर प्रोडक्शन को लेकर। तो लेवेंडर जो प्रोडक्शन था बेसिकली जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में पहली बार देखा गया कि 2007 के पहले कोई इस प्रकार लेवेंडर की खेती नहीं करते थे। अब वहां पे क्या हुआ कि 2007 के बाद 10 में बढ़ाया गया, 10 के बाद धीरे-धीरे और खेती करते गए। इसके बाद जब देखते हैं 2016 में जब एरोमा मिशन लागू किया गया तो यहाँ पे इसकी खेती में ड्रेस्टिकली चेंजेस आ गया, क्योंकि सरकार प्रोत्साहित कर रही थी और उन्होंने देखा कि भारत में जम्मू कश्मीर या उन पहाड़ी क्षेत्रों में जहाँ का टेम्परेचर समशीतोष्ण होता है, ठीक है, थोड़ा टेम्परेट नेचर का होता है, तो वहां पे देखेंगे कि लेवेंडर की खेती बहुत बड़े पैमाने पे होने लगी, सरकार प्रोत्साहित भी करने लगी। और भारत में जम्मू कश्मीर में एक जगह है उसका नाम है भद्रवाह, जो डोडा जिले में है, यहाँ पे पहला लेवेंडर फेस्टिवल मनाया गया है, ठीक है, पहला लेवेंडर फेस्टिवल मनाया गया है, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखना है कि इतना ज्यादा प्रोडक्शन हुआ कि एक किसान जो मक्का या दूसरे फसल की खेती करता था वो क्या है अब लेवेंडर की खेती करने पर फोर टाइम, चार गुना उसको ज्यादा फायदा, फायदा होने लगा। जम्मू कश्मीर तो फेमस है, किस चीज के लिए फेमस है? इंडिया का हॉर्टिकल्चर स्टेट कहा जाता है, भारत का हॉर्टिकल्चर स्टेट किसे कहा जाता है? बागवानी वाली फसल के लिए जम्मू कश्मीर कहा जाता है, क्योंकि वहां पे क्या-क्या होते हैं, एप्पल के लिए फेमस है, वो केसर के लिए फेमस है, वो ड्राई फ्रूट्स के लिए फेमस है, ठीक है। तो वैसे ही अब लेवेंडर की खेती होने लगी, तो ये इसके कारण जो है पूरा सब आ, कहना चाहिए एक ऐसा रिवॉल्यूशन आया, बैंगनी क्रांति। लेवेंडर का कलर बैंगनी होता है, ये देख रहे हैं आप। तो बैंगनी क्रांति जो है एक्चुअल में एरोमा मिशन का ही एक रिजल्ट है, जिसमें कि ये लेवेंडर बेस्ड है। In generally, in generally aroma mission तो लेवेंडर, लेमन ग्रास, ग्रास, गेंदे के फूल, है ना, मेंथॉल, मिंट, सब चीजों के लिए लाया गया था, लेकिन ये बेस्ड है lavender festival related with directly a lavender फ्लावर्स, ठीक है। अब इसके लिए जो नोडल एजेंसी है कौन-कौन है, है ना, देखो भारत की वैज्ञानिक की सबसे शीर्ष संस्था वैज्ञानिक और औद्योगिकी अनुसंधान परिषद, है ना, वैज्ञानिक संस्था है एक, भारत की शीर्ष संस्था कह सकते हैं, council of scientific and industrial research, और दूसरा भारतीय एकीकृत चिकित्सा संस्थान, Indian Institute of Integrated Medicine की मदद से ये क्या है, इसे चलाया जाता है। और याद रखना इसके कारण ये जो है भारत में, भारत में ये पर, जो आपका पर्पल रिवॉल्यूशन है, बैंगनी क्रांति है, तेजी से बढ़ने लगा है और आने, आने वाले समय में देखना ये और तेजी से बढ़ेगा, ठीक है। तो ये सभी बातें आज के सेशन में मुझे आप सभी को बताना था, ठीक है। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में कुछ नए महत्वपूर्ण कंटेंट के साथ। और आपके कोई सुझाव हैं तो डेफिनेटली हमें भेज सकते हैं। अगला सेशन हम बहुत जल्द लेकर आएंगे। जैसे कि मैंने बताया कि एवरी टेन डेज में एक सेशन होगा, तो इसमें हम देखेंगे कि हम 30 जून तक कवर कर किए हैं, तो ऑलरेडी अगला सेशन रहेगा 1 से लेके 10 जुलाई तक के बीच का सेशन होगा, जिसमें कि एनवायरनमेंट साइंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण कंटेंट होंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, have a nice day.